नमस्कार मित्रों हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम दो ब्लाउज की कटिंग एक साथ करने का तरीका बता रहे हैं तो आज का मेरा वीडियो इसी पर बेस्ट है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस प्रकार आप दो ब्लाउज या तीन ब्लाउज को एक स जैसे हमने फोल्ड किया है फिर एक इंच का यहां पर इस प्रकार से बेल्ट पट्टी के लिए निका लेंगी उसकी बाद यह जैसे ड्राइंग बना हुआ है ब्लाउज को ड्राइंग बना लेंगे लंबाई चौडाई और जितना आपका ब्लाउज है उस हिसाब से फिर य बनाने के बाद इसको कटिंग कर देंगे में चीज आपको यह जो ब्लाउज है वह एक दूसरे के उपर रखें ऐसे इस प्रकार आपको रखना है और ध्यान यह रखना है कि सिधे तरब इस प्रकार से ऐसे निसान लगा देंगे ताकि आपको कटिंग करने के बाद उल्टे होने का कोई दिख्कत नहीं हो ठीक है तो चलिए इसको कटिंग करते हैं कि यह देखिए यह हमने बेल्ट पटी कट किये अब यहां से कट करेंगे इसमें तीन पिर ब्लाउज को आप कटिंग कर सकते हो एक साथ सिर्फ आपको ध्यान यह देना है यहाँ पर आपको जिस प्रकार का यह गला डिजाइन बनाना है जो नेक की डिजाइन आपको बनानी है उसको यहाँ पर रख देंगे और यह आउट लाइन में ऐसे कटिंग करते जाहिए इसी प्रकार से आप अस्तार की कटिंग भी ऐसी कर सकते हैं यह ठीक है बैक साइड अब हम प्रांट की कटिंग करेंगे कटोरी कट ब्लाउज की कटिंग है मित्रों यह लगवाग 32 चेश्ट की कटोरी है यह इस प्रकार से पूरा यहां जितने निसान है वो कटिंग कर लेंगे उसके बाद आस्तिन निकालना बताऊंगी इसी में अब आस्तिन निकालने के लिए यदि हम इसको इस प्रकार फोल्ड करेंगे तो हमको चौड आई कम पड़ेगा तो इसको हम इस प्रकार से फोल्ड करेंगे अब देखते हैं इसमें अपना पेपर कटिंग को रख करके जितनी इस लंबाई का हमको आस्तिन चाहिए वह हम यहां पर मिल रहा है कि नहीं ठीक है यह इस प्रकार से इसको कट कर लेंगे यह सिप मिसान लगा करके अब यह तो कटिंग हमारा हो गया यह इस प्रकार से दो ब्लाउज का आस्तिन है ठीक है अब एक चीज और मित्रों जैसे आप कटिंग किये हो तो जहां पर आपको फिटिंग करना है यह चेस्ट का मेजर मेठ है वहाँ पर इस प्रकार ऐसे सभी पाइंट्स पर कट्स लगा देंगे इससे आपको फिटिंग करने समय और नापने के ज़रुरत नहीं पड़ती यहां पर तो यह चीज है छोटी छोटी बाते हैं वह आपको ध्यान देना है और ज्यादा कुछ नहीं है आसा करती हूं मेरे डिजाइंस और मेरे तरीका जो है वह आपको पसंद आता होगा और यदि समझ नहीं आता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हैं उनका दिल से धन्यावाल और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटा फट मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर और कमेंट करके बताएं मुझे कि मेरे डिजाइंस और जो ब्लाउज का वो कैसे आपको लगा ठीक है अब यहाँ पर हमारा तो यह हो गया यह बेल्ट पट्टी हो गया इसमें हमको पाइपिन निकालना है और पाइपि तिर्शी पट्टी और यह पट्टी निकालने के लिए सबसे बढ़िया है कि आप इस प्रकार से इस केल को ऐसे रखेंगे तो यह आपको दो इंच का पाइपिन पट्टी इसमें निकाला आएगा ठीक है इस प्रकार ऐसे निसान लगा लेंगे इससे आपका काम इजी होगा इस प्रकार से ब्लाउज पीस में कभी कभी कपड़ा पहुंक कम होता है मित्रों तो उसको ध्यान से देखकर निकालना है ठीक है इसमें हम बटन बनाएंगे ये उरे पटी को फिर इसको कट कर देंगे इसी प्रकार से आप सभी पटी को निकाल लेंगे फिर आपका कटिंग जो है वो कम्प्लीट हो गया मित्रों इस प्रकार से हमने दो ब्लाउज के कटिंग एक साथ करने के तरीका बताया आसा करती हूँ आपको पसंद आया धन्यवाल मिलते हैं अपने अगले वीडियो में